अभी तक की सीरीज़ में हम बेसिक साइट हमारी बना चुके हैं, पर इस वीडियो में हम काफ़ी इंटरेस्टिंग BootStrap कंपोनेंट बनाएंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कराउजल से। कराउजल एक तरह का स्लाइडर होता है, इमेज स्लाइडर आपने काफ़ी साइट्स में देखा होगा। तो इसमें हम सबसे पहले BootStrap की साइट पे जाएंगे और यहाँ पे आप इसके कई सारे वेरिएंट्स देख सकते हैं। तो मैं एक पर्टिकुलर वेरिएंट यहाँ चूज़ कर रहा हूँ और उसका सीधा मैं कोड कॉपी कर रहा हूँ। तो अब हम जाएंगे इंडेक्स HTML जो कि हमारा होम पेज था, उसमें मैं नेविगेशन के जस्ट बाद इसको पेस्ट कर दूंगा। प्रोडक्ट और नेविगेशन के बीच में ही मैं ये पुट कर दूंगा। थोड़े से कमेंट्स भी पुट करना अच्छा रहता है ताकि आपको याद रहे कौन सा कोड कहाँ पे ख़त्म हो रहा है। तो मैं यहाँ पे कुछ कोड का कमेंट आउट करता हूँ कि यहाँ से स्टार्ट और एंड हो रहा है कराउजल। अब इसको रिफ्रेश करके देखते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट आप ऊपर देख रहे हो, लेकिन इमेजेस नहीं है क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट उनकी जो इमेजेस के लिंक थे वो आपके वर्क नहीं करेंगे। तो इमेजेस के लिंक हम अपनी प्रोडक्ट इमेजेस से चेंज करते हैं। तो मैं एक एक करके जो भी हमारे प्रोडक्ट्स थे जो मैंने पहले से फिल्टर आउट कर रखे हैं, हो सकता है आपको इनकी साइज चेंज करनी पड़े ताकि आपको स्लाइडर के हिसाब से इनकी बड़ी साइज मिले, तो उसके हिसाब से आप अपने आप इमेजेस एडजस्ट कर सकते हैं। अगेन इसमें भी ध्यान ये रखना कि तीनों इमेज सेम साइज़ की हों। आप इमेजेस बढ़ा भी सकते हैं, आप चाहें तो और भी ऐड कर सकते हैं, बट वो मैं यहाँ शो नहीं कर रहा हूँ। तो अब रिफ्रेश करके देखेंगे तो ये स्लाइडर मिला है। ऊपर थोड़ा सा स्पेस है, इस स्पेस को थोड़ा कम कर सकते हैं हम। मार्जिन बॉटम जो पहले लगाया हुआ था उसको हटा देता हूँ। तो अब हम कोई भी स्पेस नहीं है इसके और नेविगेशन के बीच में, और सारे स्लाइडर प्रॉपर आ रहे हैं। थोड़ा एडजस्ट करते हैं इसकी हाइट को। तो इसका आईडी था कैराउजल एग्जाम्पल डार्क, तो उस पर मैं मैक्स हाइट रिस्ट्रिक्ट कर देता हूँ। वी एच मतलब व्यू पोर्ट हाइट, तो 100 मतलब पूरा ब्राउजर का जितना हाइट उस वक्त है, तो 90 वी एच ट्राई कर करते हैं। थोड़ा सा इसमें भी ऐसे लग रहा है कि नीचे वो चला जाता है, थोड़ा कट जाता है, तो उससे कम 80 वी एच आप करके देख सकते हो। अभी इस पर कोई इम्पैक्ट नहीं लग रहा है, तो I think image tag पे हमको लगाना था, तो एक बार चेक कर लेते हैं। आप देखोगे तो पहले आईडी है और आईडी के अंदर काफ़ी अंदर जाके इमेज है। तो अभी ये काफ़ी वैसे स्लाइडर ठीक दिख रहा है, तो इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। यहाँ पे इंस्पेक्ट करके इसकी और प्रॉपर्टीज़ में चेक करता हूँ। तो एक तरह से ये कैश हो रखा था, कई बार कैश हो जाता है तो आपको इंस्पेक्ट खोलना पड़ता है, उसके बाद में डिसेबल कैश होता है। मोबाइल लेआउट पे भी ये काफ़ी सही दिख रहा है, बट थोड़ा सा इसमें गैप चाहिए होगा इसमें प्रोडक्ट्स में, तो मैं मार्जिन बॉटम 5 दे देता हूँ। अब आपका स्लाइडर इस लेआउट में भी काफ़ी सही चल रहा है और मोबाइल में भी मैनेजेबल है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसमें थोड़ी चीज़ें वेरी कर सकते हैं कि कितने इंटरवल में हम इसको चेंज करें या हॉवर होने पे ये स्लाइडर रुके या नहीं रुके, तो वो सारी प्रॉपर्टीज़ आप BootStrap में जाके देख सकते हो उनके डॉक्यूमेंट में। तो मैं इसका इंटरवल जो है वो 10,000 से चेंज करके 1000 यानी 1 सेकेंड कर रहा हूँ। तो 1000 मिली सेकेंड में होता है ये, तो बेसिकली मैं उसको 1 सेकेंड कर दूंगा तीनों में। रिफ्रेश करके देखते हैं तो अब आप देख रहे हो, लेकिन ये काफ़ी तेज़ी से जा रहे हैं, तो 1 सेकेंड नहीं करना होगा, तो हमको इसको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर सकते हैं और हमारे हिसाब से जो भी वैल्यू हमको सही लगे, जैसे मैं यहाँ 3 सेकेंड्स ले रहा हूँ, तो वैसे करके इस स्लाइडर को चेंज कर सकते हैं।
अब जो नेक्स्ट कंपोनेंट हम देखेंगे वो है Toast. Toast एक तरह के जैसे मोबाइल पे आपके पास अलर्ट्स आते हैं उस तरह की चीज़ होती है जो वेब में भी आजकल देखने को मिलती है। तो Toast हम कहाँ पे लगाएंगे, तो I think जैसे कार्ट में चीज़ें ऐड होती हैं, इस तरह का कोई मैसेज आता है तो वहाँ हम Toast यूज़ करेंगे। तो मैं ये पर्टिकुलर Toast का कोड कॉपी कर लेता हूँ। इसको हम फुटर के एंड में कॉपी कर रहे हैं। इसका रीज़न ये है कि Toast कभी एक ही टाइम पे दिखाई देता है। पोजीशन फिक्स करता हूँ और टॉप से ज़ीरो ये क्लासेस यूज़ करता हूँ तो ये टॉप पे दिखाई देगा फिक्स पोजीशन पे, टॉप ऑफ the site पे। अभी नहीं दिख रहा है क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट ये इनिशियलाइज नहीं है। तो आप BootStrap की साइट पे जाओगे तो इसको इनिशियलाइज करने के लिए आपको थोड़ा सा JavaScript कोड रन करना पड़ेगा। तो एक JavaScript फाइल बनाते हैं ऐप जे एस में, इसमें ये कोड पेस्ट कर देंगे। स्क्रिप्ट को आपको पुट भी करना पड़ेगा, तो लास्ट में बॉडी के एंड में आप जाके स्क्रिप्ट को इनिशियलाइज कर सकते हो स्क्रिप्ट टैग में, और यहाँ पे ऐप जे एस में इसका कोड मैं पेस्ट कर देंगा एज it is. तो ये क्या करेगा, ये क्वेरी सेलेक्टर ऑल से सारे Toast एलिमेंट इनिशियलाइज कर देगा। तो इसलिए मैं जीरोथ एलिमेंट, क्योंकि एक ही Toast है, उसको शो करने का कोड लिख रहा हूँ। रिफ्रेश करके देखते हैं तो यहाँ पे हमें शो होना चाहिए था। तो अभी एरर आ रहा है कि ऑप्शन नहीं है, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देने की जरूरत नहीं है, अभी कोई ऑप्शन हम दे नहीं रहे। तो आप देख रहे हो जैसे बाय डिफॉल्ट ये ऊपर Toast इनेबल हुआ और थोड़ी देर में वो हाइड हो जाता है। तो अभी मैं इसको डायरेक्टली ऐसे शो नहीं करना चाहूँगा, तो मैं एक फंक्शन लिखता हूँ शो Toast, जिसको हम ऐड टू कार्ट बटन पे जोड़ देंगे। तो मैं ये लाइन को यहाँ पे पुट कर देता हूँ जो इसको इनेबल करती है। थोड़ा सा मैसेजिंग चेंज कर देते हैं, item is successfully added to your cart, ऐसा मैं लिख रहा हूँ उस Toast के डेटा में। और ये जो शो Toast फंक्शन है इसको अब आप इवेंट्स पे कॉल कर सकते हैं। तो आपको पता होगा जैसे ऑन क्लिक और इन सब इवेंट्स पे हम चीज़ों को कॉल कर सकते हैं JavaScript फंक्शंस को। ये सब हम एक्सप्लेन कर चुके हैं अपने JavaScript ट्यूटोरियल्स में। तो अब आप क्लिक करो इस पर तो आप देख रहे हो ऊपर ये अपने आप दिख रहा है आइटम इज सक्सेसफुली एडेड। केवल पहले आइटम पे मैंने ऐसा लगाया है, आप सब पे लगा सकते हो एक एक करके। अब हम नेक्स्ट जो चीज़ लगाएंगे वो है टूल टिप्स। टूल टिप्स ऐसी चीज़ होती है जब हॉवर करते हो आप किसी चीज़ पे तो वो इनेबल होती है। इसके लिए भी एक इनिशियलाइजिंग कोड है, उसको हमको पेस्ट करना पड़ेगा। मैं इसको थोड़ा कमेंट आउट कर देता हूँ और इस कोड को एक अलग जगह पे रख देता हूँ। तो ये क्या करेगा, आप देख रहे हो यहाँ पे डेटा बी एस टॉगल है, उस चीज़ को इनेबल कर देगा। तो ये ऐसे जहाँ पे भी data B S toggle tool tip ऐसा लिखा हुआ होगा, उन चीज़ों को ये टूल टिप इनेबल कर देगा। तो टूल टिप आप टॉप पे, राइट पे, लेफ्ट पे, हर तरफ एडजस्ट कर सकते हो। तो आपको क्या करना होगा, ये जो मैं कुछ कोड कॉपी कर रहा हूँ जो बाय डिफ़ॉल्ट BootStrap में वही इनेबल होता है, तो ये कुछ एट्रीब्यूट्स आप कॉपी कर दो उस एलिमेंट पे जिस पे आपको टूल टिप चाहिए। तो सबसे पहले मैं प्रोडक्ट की फ़ोटो पे ही ये करता हूँ कि प्रोडक्ट पे क्लिक करके आप देख सको कि इसकी और डिटेल देखी जा सकती है। तो हम ढूंढते हैं यहाँ कार्ड लेआउट में, आप कहीं पे भी जाओ, जैसे हेडफोन है, इसके टॉप पे यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ चीज़ें और टाइटल में लिख देता हूँ click to see more details. तो प्रोडक्ट की और डिटेल आपको देखना है तो रिफ्रेश इसके ऊपर हॉवर करोगे तो अब आपको जैसे टूल टिप दिख रहा है, बाकी चीज़ों पे नहीं है, एक एक करके आप सब पे अप्लाई कर सकते हो। वैसे ऐसे ही सर्च बॉक्स में भी यहाँ पे भी पुट कर देते हैं कि यहाँ से आप आइटम सर्च कर सकते हो विद नेम और समथिंग। तो सेम एट्रीब्यूट्स हमको पुट करने पड़ेंगे और इनकी पोजीशन आप दे सकते हो बॉटम टॉप किस तरफ। तो मैं बॉटम में ट्राई करता हूँ इसको और यहाँ मैसेज चेंज कर देते हैं जो टाइटल में हमको लिखना होगा, सर्च फॉर ऑल प्रोडक्ट्स। तो अब आप देख रहे हो बॉटम में, बॉटम में अगर आपको सही नहीं लग रहा है तो लेफ्ट कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं, जिस तरह से आपको पोजीशन उस पेज में सही लग रही है। तो ये तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। नेक्स्ट जो चीज़ हम लगाएंगे मॉडल, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कई बार आप देखते हो ऐसे पॉपअप आते हैं जिसके अंदर एक अलग ही कंटेंट होता है और पेज थोड़ा सा साइड में डार्क हो जाता है, बाकी कंटेंट के ऊपर एक और हल्का सा पॉपअप आ जाता है। एडवर्टाइजमेंट और इन सब में भी ये आता है। तो आप यहाँ लास्ट में मैं इसका भी एक सेक्शन बन, बना रहा हूँ, जैसे यहाँ पे Toast के बाद में मैं इसका कोड पेस्ट कर देता हूँ। ये भी टेम्परेली आता है, इसलिए मैं इसका कोड भी एक तरह से बॉडी से बाहर लास्ट में कॉपी कर रहा हूँ। तो अब देखते हैं, इसको क्लिक करने पे, ये बटन को क्लिक करने पे ये अपने आप आता है। तो मैंने पूरा ही कोड कॉपी कर लिया है। तो एक बटन है लास्ट में जिससे वो इनेबल होता है। तो हमको एक्चुअली बटन नहीं चाहिए, हम कुछ ऐसा मॉडल बनाएंगे कि वो हमारे लॉगिन से चले। मतलब जहाँ पे आपका माई अकाउंट है वहाँ पे अगर आप लॉग्ड इन नहीं हो तो आपको एरर दे कि आप लॉग इन हो जाओ। जैसे यहाँ माई अकाउंट टॉप मेन्यू इसको चेंज करेंगे तो मैं ये जो डेटा बी एस एट्रीब्यूट ये ज़रूरी होते हैं इसको इनेबल करने के लिए, वो इस पर पुट कर देता हूँ। और यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो इनेबल होना चाहिए। अभी कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से वो इनेबल नहीं हो रहा। तो आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना होगा, एक तो टॉगल में मॉडल हो और बी एस टारगेट में उसका आईडी हो। तो इसको थोड़ा चेंज करके देखते हैं। तो हमने बटन पुट किया, उससे भी कोई खास फ़र्क नहीं पड़ा है। तो लिंक में भी वो मेरे ख्याल से चल जाना चाहिए, ऐसा नहीं है कि केवल बटन में चलेगा। तो आईडी मैच होनी चाहिए, तो आईडी तो हमने एक्चुअली चेंज ही नहीं की है, एग्जाम्पल में जैसी थी वैसी ही है। तो कुछ और रीज़न हो सकता है। तो एक्चुअली इस पर हॉवर करने में भी मेरे को डिफ़िकल्टी हो रही है, और अगर मैं इस पर हॉवर करता रहता हूँ तो क्लिक करने पे ये आ जाता है। तो कुछ और रीज़न है, किसी वजह से मैं माई अकाउंट के ऊपर ही हॉवर नहीं कर पा रहा हूँ। तो देखते हैं इंस्पेक्ट करके। इंटरेस्टिंगली यहाँ पे Toast बॉडी, जो पहले हमने एक Toast लगाया था वो अभी भी यहाँ पे है, एक तरह से वो हाइड हो जाता है लेकिन वो यहाँ पे है। तो उसकी वजह से आपका माउस माई अकाउंट पे नहीं जा रहा। आप देख रहे हो इस सेक्शन पे ग्रीन दिख रहा है, इतने सेक्शन पे वो Toast अभी भी है, केवल वो डिसअपियर या इनविजिबल हो गया, ओपेसिटी उसकी कम हो गई। तो मैं जेड इंडेक्स कम करने का ट्राई करता हूँ कि उससे कुछ होता है क्या। जेड इंडेक्स से ऑर्डर चेंज हो जाता है चीज़ों का, तो जेड इंडेक्स माइनस मैंने दिया है तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ा है। वैसे मैं मॉडल की बॉडी पहले चेंज कर देता हूँ। इसमें मैं ये लिख रहा हूँ कि you will need to log in to check your account और गो टू लॉग इन, और गो टू लॉग इन पे हमारे पास ऑलरेडी एक लॉग इन पेज है, तो उस लॉग इन पेज का भी मैं एड्रेस दे देता हूँ। तो log in dot H T M L में हमारा लॉग इन पेज है। अब मैं वापस से रिफ्रेश करके देखता हूँ। अभी भी क्लिक करना काफ़ी हार्ड है और अब मैं इसको क्लिक कर रहा हूँ तो इस तरह का आइकन है और यहाँ से हम लॉगिन पेज पे चले जाएंगे। पर ये प्रॉब्लम अभी सॉल्व नहीं हुई है, तो एक बार और ट्राई करते हैं। जेड इंडेक्स से कोई खास फ़र्क पड़ा नहीं था उस पर शायद। तो एक और चीज़ मैं ट्राई करता हूँ, टॉप से मैं हंड्रेड मार्जिन ले लेता हूँ। तो अब जैसे ये जो Toast है वैसे टॉप हंड्रेड बाय डिफ़ॉल्ट काम नहीं कर रहा है, तो टॉप ज़ीरो वैल्यू होगी, हंड्रेड अपने आप नहीं होगी, तो मैं मैनुअली Toast पे बना लेता हूँ। हंड्रेड पिक्सल टॉप से मैंने दे दिया है, तो अब ये थोड़ा नीचे आ रहा है, तो इससे क्या है वो ओवरलैप नहीं होगा। ये बेस्ट तरीका नहीं है वैसे। फिफ्टी पिक्सल ट्राई करके देखते हैं, जस्ट उसके नीचे आ जाएगा। तो एक्चुअली ये जस्ट इसके नीचे आ रहा है, तो काम चला सकते हैं। लेकिन अभी और प्रॉब्लम आएगी कि अभी मैं देख पा रहा हूँ कि यहाँ प्रोडक्ट पे मैं क्लिक नहीं कर पा रहा हूँ। ये देख रहे हैं कई बार माउस ऐसे गायब हो जाता है, बीच में अलग तरह का हो जाता है, तो वो अभी भी एग्जिस्ट करता है और जहाँ पे भी वो जिस भी चीज़ से इंटरेक्ट करेगा वहाँ वो क्लिक नहीं होने देगा। तो कुछ और चीज़ हमको करके देखनी होगी इसको सॉल्व करने के लिए कि वो इनविजिबल हम नहीं रखना चाहते। तो एक आइडिया मेरे पास है कि हम इसको बॉटम में पुट कर दें पेज के, और वो भी माइनस में, मतलब बॉटम से भी नीचे, एक तरह से वो दिखेगा ही नहीं कभी। तो वो एक अच्छा आइडिया है, इसको ट्राई करके देखते हैं। अब एक्चुअली वो शो ही नहीं होगा, तो मैं Toast डॉट शोइंग क्लास लगा रहा हूँ कि जब भी शो हो रहा हो Toast तो उसकी पोजीशन बदल जाए। तो अब जैसे मैं क्लिक करूँ तो उसकी पोजीशन बदल जाए, लेकिन अभी भी वो मुझे नहीं दिखाई दे रहा। एक बार चेक करते हैं। तो एक्चुअली आप क्लिक कर रहे हो तो क्लास चेंज होती है Toast की, ये यूज़ कर रहे हैं हम ये कॉन्सेप्ट, जिसकी वजह से वो शो होता है। साइड बाय साइड देखते हैं तो एक्चुअली आप यहाँ देखोगे तो शो क्लास आ रही है, तो एक्चुअली क्लास का नाम शो है और हाइड है, तो एक तरह से हाइड और शो दो क्लास उस पर लगती रहती हैं हर क्लिक के साथ। तो शो क्लास पे हमको लगाना है, ना कि शोइंग पे। क्लिक करते हैं तो आप देखते हैं कहाँ आता है वो। तो अभी भी क्लास शो आ रही है, शायद मेरी CSS में कुछ प्रॉब्लम है क्योंकि अब तो शो क्लास भी है। एक्चुअली ये Toast के अंडर शो नहीं है, Toast डॉट शो है, या CSS का एक बेसिक रूल हम गलत कर रहे थे। तो अब ये प्रॉपर आ रहा है, बट काफ़ी गलत पोजीशन पे है। तो हम इसको अगर टॉप करना चाहें, टॉप में अगेन ज़ीरो पिक्सल पे शो करना चाहें तो क्या होगा? ओके, अभी काफ़ी बड़ा दिखाई दे रहा है। इसका रीज़न है कि हमने टॉप और बॉटम दोनों वैल्यू दे रखी हैं। ऐसा कभी नहीं करना चाहिए क्योंकि उससे वो एक्सटेंड हो जाएगा। तो अब ये सही है, दोनों तरफ टॉप पोजीशन। तो टॉप में मैंने माइनस दे दिया, मतलब वो एक तरह से साइड के भी ऊपर चला जाता है जब वो हाइड होता है, और उसके बाद वो नीचे आके हमको दिखने लगता है। तो इस तरह से ये ट्रिक करके हमने Toast को एकदम हटा दिया।
तो इस चैनल पे हम देखते हैं इंटरेस्टिंग कोड कॉन्सेप्ट्स और उनके एग्जाम्पल कोड्स। अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।